जार्खन विधाना ओचुणाओं को लेकर आधियावाधी पुरी तरह राधनुती में होगे और इसका पूरा क्रेट जाता है कलपना सोरेंगी को यही इनि Exactly मैं यह ने बोल रहे हूं कि हम आधैबादी की बात करें तो हम बाकStud Może जों सौभाग्य है कि हेमन जी की मागणबंधन की सरकार में ये जारखन के अब 24 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं और अबुआ सरकार जो लोगों की अपनी सरकार है उसमें आधी अबादी के बारे में किसी ने अगर सोचा है ये जो अगर सोच लेकर क्या आए हैं तो आधी अबाद जैसे आप समझ सकते हैं मैं महिला हूँ पहले मैं भी ग्रैनी थी ग्रैनी क्या करती है अपने को आगे बढ़ाने के लिए हमेशा कहीं ना कहीं त्याग करती है परिश्रम करती है और मैं समझती हूँ कि अगर जारकन में ऐसे कल्यानकारी योजना आई है तो इसका स्वागत ज़रूर होना चाहिए मतलब कि यह पहले 1100-2100 तो कुल मिलाकर एक क्या कहेंगे इसको बताए कि तरीके सब उधर से आरूप लगता है कि राशी को बढ़ाए गई गोगो दीदी योजना को देखकर देखकर देखें आपको पताना चाहूंगी कि गोगो दीदी योजना किसको देखकर आई है जारकन मुख्यमंत्री मया समान योजना को देखकर आई है और जारकन बने हुए 24 साल अभी पूरे होने वाले 20 साल किसकी सरकार थे सबसे जादा राज किसने किया तो यह सवाल का जवाब वो जो अपने उनका कुछ भी आरोप रहता है उसमें वो अपना बराशी की बात नहीं है आपने क्या बढ़ाया किसने किया पहली सोच हिमन सुरेंजी लेगर आया है जो स्वागत के रूप में एक जो अभी आरोप जो शुरू हो गया फिर कि सीधे एक हमला किया जा रहा है उधर से कि बंटी बबली की सरकार है इसको आप कैसे लेती है नुभवी लोग बोलते हैं तो मैं तो समझती हूँ कि अब राजिंती किस तर पे कहां जा रही है यह अब हमारे अगर सीनियर्ज लोग ऐसे करेंगे मैं तो भी नहीं हूँ आई हूँ मैं क्या सीखूंगे या मेरे से पहले या मेरे बाद भी अगर कुछ आएंगे कल को अगर मैं ऐसी कोई टिपने करती हूँ तो मेरे बाद में आने वाले लोग क्या सीखेंगे लेकिन कहीं न कहीं मैं यह समझती हूँ कि अगर यह बाते ऐसी रखती हैं अगर मैं आपको दिया है कि कौन हिट होने वाला मैंनम इसी गांडे में आपके पॉलिटिकल इंट्री हुए थी मुझे याद मही कवर कर रहा था तो उसी मंच पर आपके साथ उसमें चमपई सोरण जी तो आपको वकाई दा बेटी का करना समोजन दिया ता आज आपके साथ नहीं देखिए कह कहीं न कहीं एक बड़े अनुभवी और मेरे ससुर्जी के बराबर है और मैं उन्हें चाचा जी बुलाते हूं तो कहीं न कहीं मैं आपको कह सकती हूं कि अपना पंतो था ही और आज वो नहीं है हमारे साथ आज उन्होंने अपनी विचारधारा बदल ली है मैं उसमें आप कहां देख रहे हैं जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि सियासत चुनाव विसर पर है और अभी एकदम से डिसाइडिंग फेज चल रहा है तो आप जी एमें को या इंडिया गडबंधन को हमारी जारकन की जनता के विश्वास में पा रहे हूं उनकी प्यार में पा रह रहे हैं तो काम के बूते में उतरे हैं हम लोगों ने काम किया है इस महागडबंधन सरकार ने जारकन के लिए कैसी गहरी और लंबी लकीर खीच दी है जिसका सोच पाना हमारे विपक्षियों के पास में तो है ही नहीं अगर आप काम की बात करें आखरी सवाल मैडम इरफा समयान से जोडा गया, तो क्या कहेंगे देखे, यह अपने व्यक्तिगर्ट अपने किया और उन्होंने मुझे मुझे मिंगे मिली हैं, ऑन्होंने ये जह माफी भी मांगी है, और मैं समझती हूँ कि ऐसी बाते इस तरीके से आपने बताया ना कि हम लोग उपसर्ग एक तूसरे पर लगाते हैं क्या सीखता है कोई भी नहीं ता अगर यंग है या आने वाली पीडी हमारी क्या सीखती है लेकिन कहीं ना कहीं मैं आपको ये बात भी दुबारा उन्होंने तो माफी मांगी है लेकिन मैं कहीं ना कहीं आपका ध्यान इस तरफ आकरशन के जरूर करना चाहूंगी कि इस तरीके की बाते आदर निया हमन सुरेंची के वे उपर में उन्हें जंगली करके संबोधित किया गया था एक मीडिया कर्मी के द्वारा और वो बड़े व्यक्ति हैं तो कहीं ना कह कि आप ऐसी धारना लोगों के अंदर में डालने का काम करते हैं चौथा स्तंब है मीडिया अगर ऐसे अनुभवी लोग इन तरीके के बाते करेंगे तो क्या सीखेगा ये बात इसलिए नहीं है कि आप आप एक समाज को उपेक्षित कर रहे हैं आप आपकी जो जबान है या सब्सक्राइब को लेकर विल्कुर फुल कॉर्फिरेंट न जा रहे हैं साब बता रहे हैं कि जो बिरोधियों की और से भासा का इस्तेमाल किया जा रहा है राजनीती में वैसी भासा के लिए कोई जगर नहीं है करना मैं संजीत इवारी के साथ संजेक संजेक कुमार सुना नुझ जटीन गृरी दे